आज किस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि आप learner license online कैसे बनवा सकते हैं, इसके लिए आपको आटी office विजिट करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, और इसमें 300 रुपया के something आपका चार्ज लगता है, having license बनवाना चाते हैं, तो driving license बनवाने से पहले आपको learner license ब अप्लाई कर सकते हैं, और इसके साथ ही आपके पास आधार कार्ड, pen card, mobile number, email id, आपका passport, site का photo, signature, यह सारे documents होने चाहिए, तभी आप learner license के लिए अप्लाई कर सकते हैं, तो बनेरी इस वीडियो में तक मैं आपको लाइप प्रोसेस करके दिखाऊंगा, क्या आप online learner license कैसे ब करते हैं, लाइसेंस या फिर driving license online बनवाने के लिए आपको ministry of road transport and highway की official website पर आना है, इसके लिए अपने mobile laptop में कोई एक browser open करेंगे, browser में आपको सर्च करना है, परिवाहन.gov.in या फिर इस वीडियो के description box में link मिल जाएगी, आप उस पर click करेंगे, तो डारेक्ट आप परिवा website पर आजाएंगे, जैसे इस website पर आएंगे, कुछ इस तरही किसे dashboard आपके सामने आएगा, परिवाहन से related कोई भी online services इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पर आपको option मिल जाएगा, online services का, इस पर आप click करेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, काफी सारी services यहाँ पर online की गई है, पर आपको driving license related services वाले option पर click करना है, जैसे इस पर आप click करेंगे, तो आपके सामने नया page school करा जाएगा, यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना state select करना है, यहाँ पर जो भी आपका state रहेगा, state select करेंगे, जैसे state select करेंगे, तो यहाँ पर contactless EKYC services यहाँ पर देख सकते हैं, कि learner license के लिए available है, इसको आप skip कर देंगे, यहाँ से आप learner license online बनवा सकते हैं, किसी भी state के लिए अगर आप apply करते हैं, तो यहाँ पर उस state का आप यहाँ पर dashboard देख सकते हैं, जैसे apply for learner license वाले option पर click करेंगे, यहाँ पर देखेंगे application submission आ जाएगा, तो कैसे आपको application submit करना ह documents upload करने है, photo signature upload करना है, fees payment करना है, उसके बाद आप अपना receipt print कर सकते हैं, अगर यहाँ पर 7 number step आ जाता है, कि आपको अपना documents परिवहन विभाग में, यानि RTO office में verify कराना पड़ेगा, तब आप online उस state का नहीं बनवा सकते हैं, जिस state में यहाँ पर 6 step रहेंगे, वहाँ पर यहाँ पर आपको continue option पर click करना है, जैसे यहाँ पर आप continue करेंगे, तो यहाँ पर आपकी category आजाएगे, journal, या फिर अगर कोई और है, तो यहाँ से आप चूज कर लेंगे, जैसे diplomats हैं, foreigners, या फिर foreigners हैं, but not diplomats, journal, OCI, physical or challenge, यानि आप physically handicapped हैं, तो यहाँ पर जो भी रहेंगे आप चूज कर लेंगे, general हैं, तो general चूज करेंगे, और यहाँ पर आपको submit वाले option पर click करना है, जैसे यहाँ पर आप submit करेंगे, तो देख सकते हैं, submit view आधार authentication और submit without आधार authentication, अगर आप without आधार authentication करते हैं, तब आपको RT office visit करके, अपना documents वहाँ पर submit करने का जरूत आपको RT office जाने की जुरूत नहीं पड़ेगी, तो यहाँ पर आपको submit वाले option पर click करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको ok कर देना है, जैसे आप ok करेंगे, तो इस तरीके से screen आजाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ आधार number और virtual ID number जो आपके पास available है, उस पर आ आधार number डालेंगे, आधार number डालने के बाद यहाँ पर आपको generate OTP वाले option पर click करना है, तो जो भी आपके आधार करते mobile number link रहता है, उसका last four digit यहाँ पर आजाएगा, यहाँ पर आपको OTP डालना है, यहाँ पर आपको 3 term and condition मिल जाएगी, तीनो term and condition को आपको accept करना है, और आपको scroll करके नीचे आना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका address भी आजाएगा, यहाँ पर आपको simply proceed वाले option पर click करना है, जैसे यहाँ पर आप proceed करेंगे तो देख सकते हैं, कि यहाँ पर आपका state आजाएगा, आपको यहाँ पर अपना RTO office चूज कर लेना है, RTO office करने के बाद यहाँ पर आप नीचे name of applicant देख सकते हैं, यहाँ पर detail रहेगा, आपको scroll करके नीचे आना है, place of worth यहाँ पर मिल जाएगा, तो यहाँ पर place of worth आप डालेंगे, उसके बाद यहाँ पर date of worth देख सकते हैं, ले लेगा, और आपका age ले लेता है, country ले लेगा, blood group यहाँ पर आप डाल देंगे, जो भी आपका blood group रहता है, landline number अगर आपको यह है तो डाल सकते हैं, qualification compulsory है आपको डालना, तो यहाँ पर आप qualification अपना डालेंगे, नीचे यहाँ पर आपको mobile number मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको registered mobile number देना जरूरी होता है, mobile number डालने के आपके सामने आजाएगा, आपको scroll करके नीचे आना है, यहाँ पर duration मिल जाएगा, कितने साल से आप यहाँ पर रह रहे हैं अपने address पर, तो यहाँ पर जो भी आप करहेगा, तो यहाँ पर डाल देंगे, यहाँ पर आपको scroll करके नीचे आना है, अब यहाँ पर मिल आपको select class of vehicle, यहाँ पर आपको अपने vehicle की class select करनी है, देख सकते हैं, motorcycle without gear, MCWOG हो जाएगा, इसका साथ यहाँ पर आपको LMB select करना है, LMB ही आपको बनवाना होता है, light motor vehicle, LMB आप यहाँ पर select करेंगे, और यहाँ पर आप next वाले option पर click करेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, select cover आजाएगा, light motor vehicle LMB, यहाँ पर आप LMB यानि light motor vehicle अपलाई कर सकते हैं, अगर आपको heavy अपलाई करना है, उसके लिए out to your office आपको जाना ही पड़ता है, इसके साथ ही देख सकते ही, is the applicant trained from driving school, अगर driving school से trained है, तो यहाँ पर tick mark करेंगे, otherwise आपको यहाँ पर इसको skip कर देना है, कोई compulsory नहीं है, उसके बाद यहाँ पर आपको self declaration form 1 मिल जाएगा, इस पर आप click करेंगे, और यहाँ पर आपको self declaration देना है, physical fitness के लिए, यहाँ पर physical fitness में आपको declaration देना होता है, कि आप first में बोला जा रहा है, कि कभी आपको hot track आया है, तो यहाँ पर no choose करेंगे, second में यहाँ पर आपसे पूचा जा रहा है, कि आपको सही सी दिखाई देता है, तो यहाँ पर yes करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आपको sum in no कर देना है, यहाँ पर कुछ न कुछ आपसे पूछा जाता है क्या कभी आपको hot tech आया है, क्या आप disabled है, या फिर आपको सुनाई देने में problem है, तो ऐसा कुछ यहाँ पर है, blindness है, तो यहाँ पर सभी में आपको no कर देना है, और यहाँ पर tenement condition को आपको accept करना है, submit value option पर click कर देना है, और कभी आपका accident हो जाता है, तो यहाँ पर yes करेंगे, otherwise यहाँ पर आपको donate नहीं करना है, तो यहाँ पर no भी कर सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर आपको submit value option पर click कर देना है, यहाँ पर आपके सामने accept आजाएगा, यहाँ पर आपको ok कर देना है, are you sure details, जो भी आपने fill किय सब कुछ सही है, तो यहाँ पर आपको ok कर देना है, और यहाँ पर थोड़ा आपको wait करना है, देख सकते हैं, कि यहाँ पर आपका successfully details submit हो जाएगा, यहाँ पर देख सकते हैं, कि आपको application number मिल जाता है, future reference के लिए, आप यहाँ पर आपको अपना payment करना होगा, तो यहाँ प to be done by the applicant, यहाँ पर applicant के दौर आपको fees payment करना है, और यहाँ पर आपको proceed वाले option पर click करना है, जैसे यहाँ पर आप proceed करेंगे, देख सकते हैं, कि total यहाँ पर आपको fees बताएगा, कितना fees लगेगा, ऐसे 274 रुपय का grant total fees लगेगा, देख सकते हैं, total amount, और यहाँ पर आप ऐस और यहाँ पर आपका इस तरीके से screen रहेगा, यहाँ पर जो आपको capture code दिखेगा, इस capture code को fill करेंगे, जो भी रहेगा, small letter में, capital में, तुछी साब से आप fill करेंगे, और यहाँ पर आपको payna वाले option पर click करना है, यहाँ पर payment करना है, यहाँ पर जो method से आप payment करना चाहेंग उस method से payment कर सकते हैं, जैसे पर payment details देख सकते हैं, debit card, credit card, net banking, UPI और wallet, आपको सभी तरीके के option मिलते हैं, यहाँ पर net banking की तुरू में payment करूँगा, जिस method से आप payment करना चाहते हैं, payment कर सकते हैं, यहाँ पर bank select करेंगे, पेना वाली option पर click करेंगे, तो जो भी bank आप select करेंगे, यहाँ पर आपको अपना user ID, password डालके payment करना होता है, यहाँ पर हम अपना user ID डालेंगे, नीचे यहाँ पर आपको password डालना होता है, उसके बाद यहाँ लोग इन वाली option पर click करेंगे, और यहाँ पर आपको confirm करना है, then again आपको यहाँ पर confirm आएगा, confirm करेंगे, आपके number पर O OTP सेंड किये जाता है OTP आपको यहां पर डालना है देख सकते हमारे नमबर पर OTP आ गया OTP डालेंगे यहां पर confirm वाले option पर click करेंगे जैसे confirm करेंगे तो payment आपका successful हो जाएगा और यहां पर आपको back air refresh प्रिश्ट नहीं करना है यह automatic आपको परिवहन सेवा की official website पर redirect कर देगा थोड़ा आपको wait करना है और जो भी आपका receipt होता है download हो जाएगा देख सकते है click here for print receipt आपका यहां पर successfully complete हो चुका है application number, bank reference number और जो भी आपका total amount लगा है यहां पर मिल जागा click here for print receipt पर click करना है पर applicant का detail आजाएगा यहां पर applicant का serial number select करेंगे और यहां पर capture code मिलेगा capture code fill करेंगे print receipt वाले option पर click करेंगे देख सकते हैं कि receipt आपको मिल जाएगा इस तरीके से print होता है इसको आपको यहां पर download कर लेना है या फिर जहां भी सेव करना चाहते हैं उससे आप save कर सकते हैं यहां save वाले option पर click कर देंगे और ज आपको इसी page पर आना है यहां learner license वाले option पर click करना है और यहां पर देखेंगे तो आपको print learner license form 3 मिल आएगा इस पर आप click करेंगे और यहीं से आप अपना learner license डाउनलोड करते हैं यहां पर proceed वाले option पर click करेंगे यहां पर application का number पूचेगा और यहां पर data forth पूचेगा data forth यहां पर डालेंगे और यहां पर आप समिट कर देंगे जैसे आप समिट कर देंगे तो 15 दिन के अंदर आपका जो भी learner license होता है डाउनलोड हो जाएगा तो इस तरीके से दोस्तों आप learner license के लिए आप online apply करते हैं और 15 दिन के भीतर आप अपना learner license बनवा के learner license डाउनलोड क कर सकते हैं आई होप दोस्तों कि छोटा से वीडियो आपको काफी पसंद आए होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंट की साथ सेर करिये मन में कोई डाउट यह प्रब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे इस्टग्रा